बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel. मैं हूं Emaan Fatima और आज मैं आपके लिए एक और बहुत ही यूज़फुल वीडियो लेकर आई हूं और वो वीडियो है रिलेटेड टू पे ऑर्डर या Demand Draft, ठीक है। और ये भी एक बड़ी नॉर्मल प्रैक्टिस है, ठीक है। वैसे तो बहुत से लोगों को ड्राफ्ट्स और इन चीज़ों के बारे में नॉलेज होता है, लेकिन जो बिल्कुल बैंकिंग प्रैक्टिसेस न्यू न्यू कर रहे होते हैं, ठीक है, तो उनके या जिनका बहुत कम इन चीज़ों से यानी कि किसी सेल्स या परचेज़ से वास्ता पड़ता है, तो उनके लिए ड्राफ्ट जो है वो शायद एक नई चीज़ बन जाती है, ठीक है। तो मैं आपको आज ड्राफ्ट के बारे में बताना चाहूँगी कि किस तरह से ड्राफ्ट सेव है। नॉर्मली क्या होता है, मैं अगर आपको भी रिसेंट वाक़या बताऊँ तो भी कुछ अर्से पहले इस तरह हुआ ब्रांच में कि एक बंदा जो है वो तकरीबन बावन लाख का चेक लेकर आया और वो किसी थर्ड पार्टी का था, ठीक है। और उस बंदे के अकाउंट में हार्डली कोई दो हज़ार रुपया भी नहीं पड़ा था। मतलब उन्होंने ट्रांजैक्शन कर ली, बदले में ले लिए, सीधे साधे से लोग थे, ठीक है। और बस उस चेक की बेस पे उन्होंने वो जो है अपनी इतनी बड़ी ट्रांजैक्शन कर दी, ठीक है। खैर वो बाद में जैसे भी होगा पुलिस केस चलेगा, मे बी पैसे रिकवर भी हो जाएंगे, मेरी दुआ है कि उनके पैसे रिकवर हो जाए। लेकिन बात ये है कि इतने ढेर इतने आगे तक जाके इस तरह से मतलब इतने प्रोसेस के थ्रू गुज़र के आपको अगर आपके पैसे मिलें तो इससे पहले इससे बेटर यही है कि आप लोग शुरू में ही अपने आप को सिक्योर कर लें, ठीक है। और सिक्योर आप किस तरह से कर सकते हैं कि चाहे आपकी फ्यूचर डीलिंग है, चाहे आपकी सेम डे की डीलिंग है, आप उस कस्टमर से कहें, यानी कि जिससे आप कोई चीज़ परचेज़ कर रहे हैं, ठीक है, या जो सेलर है, आप उसको कहें कि आप यानी कि जिसको आप बेच रहे हैं, ठीक है, कि वो आपको ब्लैंक चेक या समटाइम बड़ी डीलिंग होती है, आप लोग हम लोग कैश नहीं ले रहे होते, हम कह रहे होते हैं कैश जो है वो सेफ नहीं है, तो उस चीज़ से बचने के लिए आप उससे चेक भी ना लें, बल्कि उसी चेक के थ्रू किसी भी बैंक में आप चले जाएं, आपका ड्राफ्ट बन जाता है। ऐसा नहीं होता कि जो आपकी पेरेंट ब्रांच होती है आ, उसी से आपका ड्राफ्ट बनता है। आप किसी भी ब्रांच से जाके ड्राफ्ट बनाएं, ठीक है। उसी चेक का उनसे कहें कि वो आपको ड्राफ्ट बनवा के दें। ड्राफ्ट का क्या होता है कि अगर आपके अकाउंट में पैसे होंगे तभी उसका ड्राफ्ट बनेगा, अदरवाइज़ नहीं बनेगा। तो ये आपका ख़ुद को किसी भी ट्रांजैक्शन के लिए सिक्योर करने के लिए सबसे बेस्ट तरीका है, ठीक है। तो ड्राफ्ट होता है, Demand Draft होता है, पे ऑर्डर या ड्राफ्ट जो भी, ठीक है। ड्राफ्ट होता है नॉर्मली जो आजकल यूज़ हो रहा है। पे ऑर्डर्स भी जो हैं वो बहुत से बैंक्स ने तो अब ख़त्म ही कर दिए हैं और जो जिन जहाँ चल रहे हैं वो भी बहुत जल्द ख़त्म कर देंगे। तो एक ही चीज़ होती है दोनों, ठीक है। सिर्फ फ़र्क ये होता है कि पे ऑर्डर जो होता है वो जिस ब्रांच से बना होता है वहीं पर कैश होता है, और ड्राफ्ट जो है वो किसी भी बैंक में जाके आप कैश करा सकते हैं।
फ़र्ज़ करें अगर आपका अकाउंट किसी और बैंक में है और ड्राफ्ट आपके पास किसी और बैंक आ रहा है, तब भी कोई इशू नहीं है। वो चेक जो है, वो ड्राफ्ट जो है वो क्लियरिंग में प्रेजेंट होगा और अगले ही दिन उसका चेक क्लियर होके उसके फ़ंड्स जो हैं वो आपके अकाउंट में आ जाएंगे। तो चाहे कोई फ्यूचर की ट्रांजैक्शन है, तो चाहे कोई सेम डे की ट्रांजैक्शन है, ड्राफ्ट एक बहुत सेफ इंस्ट्रूमेंट है और ख़ुद को सेव करने के लिए, ठीक है, आ, किसी थर्ड पार्टी से आप लोग जो हैं वो चेक की बजाय, मेरा आपको मशवरा नहीं, बहुत से लोग अच्छे ठीक भी होते हैं, ठीक है, फेयर भी होते हैं डीलिंग्स में, मैं ये सबको ब्लेम नहीं करी, लेकिन ख़ुद को सिक्योर करने के लिए, ठीक है, आप उसी चेक का उनसे कहें कि वो आपको ड्राफ्ट बना दें, उनके अकाउंट में पैसे होंगे तो ड्राफ्ट बनेगा और आपकी ट्रांजैक्शन जो है वो सिक्योर हो जाएगी, ठीक है। तो ये एक वीडियो थी जो बहुत टाइम से मैं सोच रही थी कि यार नहीं, ये वीडियो मैंने बनानी है बनानी है, आप लोगों को बताना है। तो आज मुझे फाइनली टाइम मिल गया, तो मैंने सोचा कि मैं आप लोगों के साथ ये ज़रूर शेयर करूं। इस वीडियो से रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन हुआ तो प्लीज़ मुझे ज़रूर जो है वो बताइएगा। बाकी मैं आपसे यही कहूँगी कि मेरे चैनल को जो है वो सब्सक्राइब करें ताकि मुझे थोड़ी सी मोटिवेशन मिले, मुझे लगे कि वाकई मैं कुछ यूज़फुल काम कर रही हूँ, आप लोगों के लिए हेल्पफुल है। और प्लीज़ दूसरे लोगों को भी ज़रूर रेकमेंड करें, क्योंकि जिस तरह की भी आपको बैंकिंग अफेयर्स से रिलेटेड हेल्प चाहिए होगी, ख़ुद को कैसे सिक्योर कर सकते हैं, दूसरों के लिए कैसे जो है वो अच्छे रास्ते निकाल सकते हैं, उन सब चीज़ों के बारे में मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। Thank you so much from my side. I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आएगी और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और इंशाल्लाह मैं आऊँगी एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।